नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रतन सेन भारती। आज हम बात करेंगे पंचायत चुनाव को लेकर। बिहार में पंचायत चुनाव जारी है। इस चुनाव में कई तरह की बातें सामने आई है। इस चुनाव में एक तो पहले से ज़्यादा उत्साह देखने को मिल रहा है तो वहीं इस बार का पंचायत चुनाव काफ़ी लंबा चुनाव चला है। अब तक पाँच चरण के मतदान समाप्त हो चुके हैं, छठे चरण की गिनती बाकी है। ऐसे में जो आंकड़े सामने आए हैं वह चौंकाने वाले हैं। बता दें कि अब तक के जारी रिजल्ट के अनुसार सतहत्तर फीसदी सीटों पर मुखिया प्रत्याशियों पर जनता ने भरोसा जताया, यानी कि नए मुखिया प्रत्याशियों पर जो है जनता ने भरोसा जताया है। वहीं अगर हम बात करें जिला परिषद की तो अब तक तिरासी फीसदी सीटों पर जो है नए प्रत्याशियों को जीत दर्ज मिली है। वहीं अगर हम बात कर लें प्रदेश में मुखिया के हुए चुनावों की बात करें तो बत्तीस पंचायतों के रिजल्ट जारी हो चुके हैं, जिसमें से चौबीस पंचायतों में नए मुखिया जीत कर सामने आए हैं। इसमें से महज 725 पुराने मुखिया अपनी सीट बचाने में कामयाब हुए हैं। वहीं अगर हम बात करें जिला परिषद की सीटों की संख्या की तो अब तक जो है चार सौ छियासठ सीटों पर चुनाव परिणाम सामने आ गए हैं, जिसमें से तीन सौ नवासी नए जबकि सतहत्तर पुराने उम्मीदवारों को जीत मिली है। वहीं अगर हम बात कर लें शेखपुरा जिले की तो यहाँ पे मुखिया और जिला परिषद के सीट पर अब तक जो है सभी नए प्रत्याशियों को जीत मिली है। शेखपुरा के कोई भी पुराने उम्मीदवार अब तक जो है जनता के दिलों पर राज नहीं कर पाए, जनता के दिलों को जो है जीतने में कामयाब नहीं रहे हैं। ऐसे में जनता ने इस बार मुखिया और जिला परिषद की सीटों पर नए चेहरों को मौका दिया है। बता दें कि शेखपुरा में अब तक आठ पंचायत और एक जिला परिषद की सीट पर चुनाव हुए हैं। वहीं अगर हम बात जहानाबाद की कर लें तो यहाँ अब तक जो है चुनाव में पंचानवे प्रतिशत नए उम्मीदवारों को जीतने का मौका मिला, यानी कि इतने नए उम्मीदवारों को पंचायत की जनता ने वोट दिया है। जहानाबाद में अब तक उनसठ पंचायतों में चुनाव हुए, जिसमें से छप्पन पंचायतों पर नए मुख्य उम्मीदवारों को जीतने का मौका मिला, जबकि मात्र तीन ही ऐसे पंचायत हैं जहां पे पुराने मुखिया पर जनता ने एक बार फिर से भरोसा जताया है। वहीं अगर हम बात करें जिला परिषद की सीटों की तो अब तक हुए चुनाव में नौ सीटों पर हुए जिला परिषद के चुनाव में इसमें से सात सीटों पर जो है नए चेहरों को जीत मिली, जबकि दो चेहरों पर जो है दो सीटों पर जो है पुराने उम्मीदवार जीते हैं। वहीं जहानाबाद में एक सीट पर चुनाव हुआ और उसमें जो है एक तरह से करें नए उम्मीदवारों को ही जीतने का मौका मिला। तो इस हिसाब से पंचानवे प्रतिशत उम्मीदवारों जो है जहानाबाद में जीतने में कामयाब हुए हैं। राजधानी पटना की बात कर लें तो अब तक जो है आठ प्रखंडों में चुनाव हो चुके हैं, जिसमें से चौरासी फीसदी सीटों पर नए मुखिया को जीत मिली है। 123 पंचायतों में हुए चुनाव के बाद 103 सीटों पर नए मुखिया को जीत मिली। मात्र 20 ऐसे पंचायत हैं जिसमें पुराने मुखिया को जीत मिली है। जिला परिषद की सीटों की अगर हम बात करें तो 18 सीटों में से 14 सीटें ऐसी थी जिसमें नए उम्मीदवारों को जीतने का मौका मिला। जनता ने यहाँ भी नए उम्मीदवारों को अपना मत दिया है।
अब तक के चुनाव में अगर हम जिला परिषद के आंकड़ों को देखें तो शेखपुरा में एक, बेगूसराय में दस, बक्सर में दस, कटिहार में चौदह, किशनगंज में चार, लखीसराय में तीन और शिवहर में एक जिला परिषद की सीट पर रिजल्ट परिणाम सामने आए हैं, जिसमें से सभी चेहरे जो है वो नए उम्मीदवार को दिए गए हैं और इन सीटों पर एक तरह से कह लें कि अब तक के जो आंकड़े सामने आए हैं वो चौंकाने वाले हैं और नए उम्मीदवारों को जो है लगातार जनता जो है वोट देकर उन्हें जिता रही है और अपना प्रधान, अपना मुखिया बना रही है। तो इस तरह से अगर हम इस बार के पंचायत चुनाव की अगर हम बात कर लें तो अब तक के जो आंकड़े सामने आए हैं उसमें जो है सतहत्तर फीसदी सीटों पर जो है नए मुखिया प्रत्याशियों को जीतने में कामयाबी मिली है। बिहार और बिहार से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।